नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
6 जून को यूक्रेन के सबसे बड़े डैम में से एक नोवा खाकोवका पर हमला हुआ। इससे अब बयालीस हजार लोगों की जिंदगी बाढ़ की वजह से खतरे में पड़ गई है। आनन फानन में यूक्रेन और रूस की सेनाएं अपने अपने कब्जे वाले हिस्से में रेस्क्यू ऑपरेशन चला रही है। दोनों देशों ने एक दूसरे पर इस बांध को तोड़ने के आरोप लगाए हैं। जंग के दौरान डैम यानी बांध पर किए जाने वाले हमलों को डैम फॉर फेयर कहा जाता है। पिचासी साल पहले चीन जापान की जंग के दौरान डैम फॉर फेयर के चलते एक लाख से ज्यादा चीनी नागरिक मारे गए थे। नोवा खाकोवका बांध टूटने के बाद खरसोन शहर के हालात बेकार हो गए हैं। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने कहा कि बांध के आसपास के इलाकों में हजारों लोगों के पास पीने तक के लिए पानी नहीं है। तीस गांव और कस्बे बाढ़ की चपेट में हैं। लोग अपने सामान को प्लास्टिक के थैलों में भरकर ले जा रहे हैं। दस हजार हेक्टेयर में फैली खेती पूरी तरह से पानी में समा चुकी है। बाढ़ की वजह से दो हजार घर डूब चुके हैं। यूक्रेन काफी समय से रूस पर बड़े हमले की तैयारी कर रहा था। अमेरिका और पश्चिमी देशों के अधिकारियों का मानना है कि इसके तहत पिछले हफ्ते से यूक्रेन ने पश्चिमी डोनेटस्क और खरसोन इलाके में हमलों को तेज कर दिया था। कई जगहों पर रूसी सेना को पीछे हटना पड़ा था। बांध के टूटने से खरसोन की सड़कें ब्रिज बाढ़ में समा चुकी है। ऐसे में यूक्रेनी सैनिकों को रूस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ने में परेशानी होगी। जेलेंस्की के सीनियर एडवाइजर ने खुद इस बात को स्वीकारा है। इसके अलावा बांध के टूटने से यूक्रेनी सैनिकों की सप्लाई चेन भी बाधित होगी। वहीं रूस को अपने सैनिक मोबिलाइज करने का समय मिल जाएगा। चीन ने दो हज़ार सोलह में ब्रह्मपुत्र नदी पर हाइड्रो इलेक्ट्रिक बांध बनाने की घोषणा की थी। दो हज़ार सत्रह में असम में खतरनाक बाढ़ आई। इसके बाद चीन से नदियों के पानी के बहाव से जुड़ा डेटा मांगा गया। चीन ने इसे देने से इनकार कर दिया। ग्लोबल रिस्क इनसाइट के मुताबिक डेटा न देकर चीन पानी का इस्तेमाल जियोपॉलिटिकल वेपन की तरह कर रहा है। इससे चीन के सटे भारतीय राज्यों को खतरा है। अमेरिकी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले तीस सालों में क्लाइमेट चेंज की वजह से होने वाले पानी के विवाद कई देशों की सुरक्षा के लिए बड़ा खतरा बनेंगे।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।